अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel clydknits। Cute से मिटन मैं आपको आज बनाना सिखाऊंगी। मैंने एक स्वेटर कुछ दिन पहले अपलोड किया है, उसमें से थोड़ी सी मेरी वूल बच गई थी तो मैंने उससे ये मिटन बनाया है और मैं अभी आपको स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही आसान है। ये देखें, एक सीधे एक उल्टे वाला बॉर्डर, फिर ये स्टॉकनेट स्टिच है सीधा, फिर से एक सीधे। बहुत ही क्यूट, बहुत थोड़ी ऊन में, लेफ्ट ओवर ऊन में बन जाएंगे। बिगनर हैं तो बेस्ट प्रोजेक्ट है आपके लिए। लेंथ आप कम ज्यादा अपनी मर्जी से कर सकते हैं। मेरे पास इतनी ही वूल बची थी, लेकिन ये एडल्ट साइज के लिए है क्योंकि मैंने देखे आपको पहन के भी दिखाए हुए हैं। जिन लोगों को फिंगर्स कवर्ड अच्छी नहीं लगती हैं और मैचिंग करके पहनना चाहते हैं स्वेटर के साथ, तो ये देखिए मैंने मैचिंग ही बनाए हैं। आप वो स्वेटर भी बना लीजिएगा, उसके साथ ये mittens बना लें। एडल्ट साइज के हैं और अभी भी देखें अच्छे खासे स्ट्रेची हैं, लूज है। बच्चे भी पहन सकते हैं, गर्ल बॉय मेल फीमेल कोई भी यूज़ कर सकता है। अभी हम इसको बनाना शुरू करेंगे, बट उससे पहले आप वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाएं। एंड मेरा इंस्टाग्राम clydknits पे पेज है, उसको सेम सेम नाम है। ये जो चैनल का नाम है clydknits, वही नाम है इंस्टाग्राम पे पेज है। वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मैं पिक्चर्स रील्स भी डालती हूँ। और आप अगर कोई चीज़ बना रहे हैं तो मुझे वहाँ सेंड कर सकते हैं, मैं पोस्ट करूँगी अपने पेज पे। सबसे पहले हम सिलाई पे फंदे डाल लेंगे। ये जो साइज़ मैं बना रही हूँ उसके लिए हम 37 स्टिचेस डालेंगे। छोटा बना रही हैं तो आप अपने हिसाब से फंदे डालें, बड़ा बना रही हैं तो अपने हिसाब से डालें। मैंने पहले ही वीडियोस बनाई हुई हैं कि आप किसी भी साइज़ के लिए कितने फंदे डालें, डिज़ाइन के साथ भी और प्लेन भी। आप कमेंट कर दीजिएगा अगर आपने वो वीडियोस देखनी है तो। अच्छा, यहाँ पे मैं सिलाई पे फंदे डाल रही हूँ इस तरीके से। आप किसी भी मेथड से डाल सकते हैं तरीके से। अगर आपने ये तरीका इस्तेमाल करना है फंदे डालने का तो सर्च करें cast on by clydknits। You can cast on stitches with any method you know. If you want to follow this cast on method, if you are a beginner, then you can search cast on by clydknits. Cast on 37 stitches. 37 stitches हम सिलाई पे डाल लेते हैं। 37 Stitches Cast on कर लेने के बाद सिलाई पे हमने देखे फंदे डाल लिए हैं। आप अपनी मर्जी से डालें जितने डालें, आप यहाँ पे काउंट भी कर सकती हैं। 37, 30 और 7। अब ये है कि हम पहली सिलाई बुनेंगे वैसी ही जैसे हम एक सीधे एक उल्टे वाला बॉर्डर बुनते हैं। आप देख सकते हैं। अगर आप बिगनर हैं, किसी को नहीं आता एक सीधे एक उल्टे वाला बॉर्डर, तो आप नीचे कमेंट कर लें। वन इंटू वन बॉर्डर मैंने सेपरेटली अलग से सिखाई हुई एक छोटी सी वीडियो कि आप किस तरह से ये बॉर्डर बुने, बहुत ही डिटेल में। करना क्या होगा आपने यहाँ पे knit one purl one on all stitches, row one, पहली सिलाई सारे फंदे आपने एक सीधा फंदा एक उल्टा फंदा करके बुनते जानी है। ये देखें, knit मतलब सीधा फंदा, पर्ल मतलब उल्टा फंदा। तो row one knit one purl one on all stitches. पहली स्लाइस एक फंदा सीधा एक उल्टा, फिर से एक फंदा सीधा, ये इस तरह से सीधा फंदा होता है, फिर धागा आगे आगे करके एक फंदा उल्टा। बिगनर हैं वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। अभी हम इस पूरी सिलाई को इसी तरह से बुन लेंगे, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा करते जाएंगे। सारे फंदे इसी तरह से बुन लें। अब यहाँ पे देखें रो वन कंप्लीट होने वाली है, एक सीधा एक उल्टा और आखिर में ये एक सीधा है। देखें अगर थर्टी सिक्स छत्तीस फंदे होते ना हमारे पास, तीस और छः, तो हमारे पास होता क्या, एक सीधा एक उल्टा पे ही स्टॉप होता, इवन नंबर होती तो बराबर फंदे। हमारे पास यहाँ पे थर्टी सेवन फंदे हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक हमें जो आगे मिला है उसको हमने क्या करना है, जाहिर बात है एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा बुनते आ रहे हैं ना, तो अब ये एक सीधा एक उल्टा, तो अगला क्या होगा, एक सीधा। तो अगर आपने उनतालीस फंदे मीन्स थर्टी नाइन फंदे भी डाले डाले होते ना, तो आप इस तरह करेंगे। अब यहाँ पे देखें ये हमें उल्टा मिला हुआ है और ये सीधा मिला हुआ है, तो हम रिबिंग पे क्या करते हैं, एक सीधा एक उल्टा पे जो रिटर्न रो होती है उस पे हमने क्या करना है, दूसरी सिलाई उल्टे पे उल्टा फंदा बुनेंगे, सीधे पे सीधा फंदा बुनेंगे। Purl on purl stitch, knit on knit stitch, row two. ये देखें ये जो शेप है ना वी वाला, ये इस तरह से शेप जो है, ये वी शेप है जो, ये सीधा है, धागा पीछे करके इसको सीधा बुनेंगे। और ये जो है ये देखें यहाँ पे बम्पी सा ये वाला शेप, ये उल्टा मिला हुआ है आपको, तो धागा कर, आगे करके इसको उल्टा बुनेंगे। ये देखें आपने हर सिलाई इसी तरह बुननी है, मतलब देखेंगे आप जो आपको सीधा फंदा मिला हुआ है अब उसको सीधा बुनते जाएंगे, जो आपको उल्टा फंदा मिला हुआ है उसको उल्टा बुनते जाएंगे। Now row two, knit one purl one, knit one purl one, knit one purl one on all stitches. अब ये दूसरी सिलाई है ना, एक उल्टा बुना, उसके बाद एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। दूसरी सिलाई भी पूरी हो गई है, शेप आना शुरू हो गया है। तीसरी सिलाई भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं बिगनर के लिए, ताकि उनको देखें कंफ्यूजन ना हो, इसीलिए मैंने कहा है कि तीसरी भी आपको बताती हूँ। अब थर्ड रो सेम is row one, तीसरी सिलाई पहली सिलाई की तरह ही होगी और आपको दिख भी रहा है कि ये फंदा आपको सीधा मिला हुआ है, तो सीधे पे सीधा बुनना है। बट पहली सिलाई क्या थी, सीध एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। You will keep repeating the last two rows for your desired length for the border. पहली और दूसरी जो सिलाई मैंने बुन के दिखाई है आपको, आपने उसी तरह से बस अब रिपीट करते जाना है। ओके, तो अगर सेंटीमीटर में हम नापें तो पूरे तीन सेंटीमीटर निडल के नीचे से मैं नाप रही हूँ, हमें इसकी जो है वो लेंथ मिल रही है।
तो हम इसको तीन सेंटीमीटर बुन लेंगे। लेकिन मेरे पास देखें स्वेटर में से ऊन थोड़ी बची थी तो मैंने इसका बॉर्डर छोटा रखा है, ये नीचे वाला। लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा है और आप उसको बड़ा करना चाहते हैं बॉर्डर को तो आपकी मर्ज़ी है। मैंने दूसरे mittens भी सिखाए हैं जिसमें बॉर्डर्स बड़े हैं। अब देखें ये सीधी साइड है, ये जो निशानी है ये उल्टी साइड की और ये भाई आपकी निशानी हो गई ये सीधी साइड की। तो हम सात सिलाइयाँ हैं, मेरे पास सेवन रोज़ हैं, ये देखें। पर आप नाप को फॉलो करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, seven rows but follow the measurement, three centimetre, तीन सेंटीमीटर है। अब हम क्या करेंगे, after knitting border row one, border का बॉर्डर बुन लिया एक सीधे उल्टे वाला। अब पहली सिलाई राइट साइड से शुरू करें, सारे फंदे सीधे बुने। सीधी साइड है आपके mittens की, प्रोजेक्ट की, gloves की, जो बोल लें, और सारे फंदे आप पहली सिलाई पे सीधे सीधे बुनते जाएंगे। पहली सिलाई बॉर्डर बुन लेने के बाद after knitting border then row one right side knit all stitches. ये देखिए ये सीधा फंदा है, ये इस तरह से मैं बुन रही हूँ, ये सीधा फंदा है। हम सारे फंदे इसी तरह सीधे बुन लेंगे। Row one, row one completed, पहली सिलाई हमारी पूरी हो गई है, हमने सारे फंदे सीधे बुन लिए। अब रॉन्ग साइड कुछ इस तरह से दिखेगा आपको, उल्टी साइड आपके mittens की, gloves की। तो आपने उल्टी साइड से क्या करना है, सारे फंदों को सीधा नहीं उल्टा बुनना है। Wrong side row two purl all stitches, purl मतलब उल्टा फंदा, तो इस तरह से आप बुनते हैं उल्टा फंदा। ये देखिए ये इस तरह से पहला फंदा आपने हमेशा टाइट रखना है। आप अक्सर कहते हैं ना, लोग मुझसे पूछते हैं कि हमारी साइडें लूज़ हो जाती हैं, एक साइड से लटक जाता है, एक साइड से लूज़ है, दूसरी से टाइट है, तो आपने पहले फंदे को हमेशा दोनों साइडों से टाइट ही बुनना है। तो ये इस तरह से हमारा उल्टा फंदा होता है, पर्ल ऑल स्टिचेस, सारे फंदे उल्टे बुन लें। रो टू, दूसरी सिलाई हमारी है, दूसरी सिलाई हमारी पूरी हो गई है। अब यही दो सिलाइयाँ जो बॉर्डर के बाद बुनी है ना, राइट साइड से सीधी साइड से सीधे फंदे, रॉन्ग साइड से उल्टी साइड से उल्टे फंदे, रिपीट करते जाएं। आपने सारे फंदे क्या करने हैं, सीधी साइड से जितनी भी सीधी साइड की सिलाइयाँ होंगी ना, सीधे सीधे फंदे बुनते जाएंगे, जितनी भी उल्टी साइड की सिलाइयाँ होंगी ना, उल्टे उल्टे फंदे मिलते जाएंगे आपको। Repeat the last two rows. Five inches मैंने बुन लिया है, पाँच इंच। देखिए सिलाई के नीचे से नाप रही हूँ, टोटल मिला के यहाँ से लेकर यहाँ तक पाँच इंच तक मैंने इसको बुन लिया है। मैं इसकी विड्थ भी आपको थोड़ा सा बता देती हूँ ताकि जिनके पास मुख्तलिफ साइज़ की सिलाइयाँ और ऊन है उनको अंदाज़ा हो जाए। वैसे नाप आप अपने हाथ पे ले सकते हैं, इनका ये फ़ायदा है, ये बहुत सिंपल हैं, आप मेजरमेंट जो है, नाप हैं, उन ले सकते हैं। सेवन एंड हाफ इंचेस जो है वो इसकी साढ़े सात इंचेस तक इसकी विड्थ है। After knitting five inches top border, row one right side, पाँच इंच बुन लेने के बाद ऊपर वाला बॉर्डर, ये नीचे बाजू वाला नहीं, ऊपर वाला बॉर्डर। अब पहली सिलाई हमारी बॉर्डर की पहली सिलाई, देखिए पाँच इंचेस बुन लिया है, पहली सिलाई से मैं काउंट कर रही हूँ, एक सीधे एक उल्टे वाला ही बॉर्डर बुनना है इस तरह करके। knit वन, धागा आगे करके एक सीधा बुना, धागा आगे करके एक उल्टा, knit one purl one on all stitches. ये देखिए धागा पीछे करके सीधा, धागा आगे करके उल्टा, इसी तरह से पूरी सिलाई बुन लेंगे। अगर आप बिगनर नहीं हैं, आपको आता है तो आप इस तरह का बॉर्डर बुन लेंगे ऊपर भी, बट मैं आपको दो सिलाइयाँ बुन के बताऊंगी। एक सीधा एक उल्टा करके बुनते जाएंगे सारे फंदों पे। रो वन पहली सिलाई देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो रही है, उसी तरह से एक सीधा एक उल्टा, अब एक सीधा, क्योंकि हमारे ऑड नंबर्स हैं, मैंने जैसे यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। अब रो टू उसी तरह से जैसे हमने यहाँ पे बुनी, दूसरी सिलाई उल्टी साइड की, row two of the border wrong side, purl one, purl on purl stitches, knit on knit stitches, purl one, then knit one purl one, knit one purl one on all stitches. एक फंदा उल्टा बुना क्योंकि हमें उल्टा मिला हुआ था। अब एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा करके सारे फंदे बुन लेंगे। ये देखें इस तरह से एक सीधा करा, फिर ये उल्टा मिला हुआ है, इसको उल्टा बुना। ये देखें ये सीधे का शेप होता है, नज़र आ रहा है, ये सीधा ये उल्टा, सारे फंदे हम इसी तरह बुन लेंगे। ये देखें ये सीधा ये उल्टा, इसी तरह से बुन लें सारे। यहाँ पे देखें दूसरी सिलाई भी हमारी पूरी हो गई, रो टू कंप्लीटेड। आपने यही दो सिलाइयाँ रिपीट करते जाना है, अभी जो मैंने पहली और दूसरी बताई है, बस इस तरह से बॉर्डर बुनेंगे जब तक आपको आपकी डिज़ायर का जितना आपको बॉर्डर चाहिए नहीं मिलता है। मैं जितना बुन रही हूँ मैं आपको नाप के भी दिखाऊंगी। एक दो तीन चार पाँच, one two three four five, five rows, पांच सिलाइयाँ हैं हमारे पास। यहाँ पे सात बुनी थी, यहाँ पे पांच है। ये नीचे वाला बॉर्डर, ये टॉप बॉर्डर है। लेकिन मैंने जैसे पहले आपको कहा था कि आप अपनी मर्जी से बॉर्डर रखो, ऊपर नीचे वाला आपकी मर्जी है, कोई रूल नहीं है। अब बॉर्डर बुन लेने के बाद मैं आपको थोड़ा सा नाप के दिखा देती हूँ इसकी पूरी length. Let me show you the full length I have.
छः इंचेस तक जो है अगर मैं सिलाई के ऊपर से नाप रही हूँ तो। सी सॉरी या from here to here six inches छः अब हमने क्या करना है after knitting for six inches छः इंच बुन लेने के बाद भाई आपका ग्लव रेडी हो गया है। अब आप करेंगे ribbing bind off. Ribbing bind off की सेपरेट वीडियो है, search ribbing bind off by CLYDKNITS, मेरे चैनल का नाम है, लिखा हुआ होगा, स्पेल भी आप देख सकते हैं उसकी। यहाँ पे देखें करना क्या आपने रिबिंग बाइंड ऑफ में, ये फंदा मुझे उल्टा मिला हुआ है तो मैं इस फंदे को उल्टा ही बुनूंगी। Do ribbing bind off, फंदे उल्टा मिला हुआ है, इसको उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करा और ये जो फंदा है हमें सीधा मिला हुआ है तो मैं इसको सीधा बुनूंगी। और फिर फिर क्या करूंगी, पहले वाले को इसके ऊपर से गुजार दूंगी। फिर आप देख रहे हैं कि ये फंदा हमें उल्टा मिला हुआ है तो धागा आगे करूंगी और उल्टा इस तरह से बुनते हैं तो मैंने इसको उल्टा बुन लिया है और ये वाला फंदा इसके ऊपर से गुजार लूँगी। अब धागा पीछे करूंगी क्योंकि ये वाला फंदा सीधा मिला हुआ है। Now keep closing the stitches, binding off the stitches like this. इसी तरह से सारे फंदे यहाँ पे बंद कर लें। आसानी मैंने बता दी है कि सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा फंदा आपने बुनते जाना है और फिर बंद करते जाना है। सारे फंदे इसी तरह से बाइंड ऑफ कर लें। सारे फंदे मैंने यहाँ पे देखें बंद कर दिए हैं। अब रिबिंग बाइंड ऑफ का ये फ़ायदा होता है कि दोनों तरफ से एक ही जैसा दिख रहा होता है। और दूसरी बात ये है कि आपको देखें यहाँ पे ये फंदा जो है वो उल्टा मिला हुआ है, ये सीधा था। मैं बिगनर को दिखाने के लिए ये आपके सामने बुन रही हूँ। उल्टा बुना, अगर सीधे पे एंड हो जाता तो सीधा ही, तो ये आसानी होगी आपके लिए। अब फ़ायदा क्या है अब इसका, ये जो रिबिंग हमारा बाइंड ऑफ है इसके फ़ायदे भी जो है मैंने उस वीडियो में बताए हुए हैं। Ribbing bind off by CLYDKNITS video देख लीजिएगा। धागे को यहाँ पे बंद कर लेंगे और धागा हमारे पास जो है वो बचा ही थोड़ा है तो इसको काट तो सकते ही आ, सकते हैं, लेकिन पहले हम साइड सी लेंगे उसके बाद काटेंगे क्योंकि बॉल तो है नहीं। अब पूरे स्वेटर में से जो वूल बची थी मैंने किसी तरह से कैलकुलेशन करके उसके mittens बना लिए हैं, ज़ाया नहीं होने दिया उसको। तो leftover yarn से आप बना सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला। तो ये वाला धागा बचा है देखें। अब इसको हम सिएंगे। सीने के लिए मैं आपको आसान तरीका बताऊंगी। आपने क्या करना है, ये देखें ये जो है वो नीचे वाला बॉर्डर है, ये ऊपर वाला बॉर्डर है, दो चार पाँच, सही है। तो आपने यूं देखें, देख लेना है कि आपको कितना जो है, ये देखें बॉर्डर मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, ये बॉर्डर है तो बॉर्डर यहाँ पे नीचे वाला बॉर्डर कलाई पे आएगा, बाजू पे आएगा। उसके बाद हम पहले यहाँ से सीना शुरू करेंगे और देखते भी जाएंगे कि हमें कहाँ तक ये फिट हो रहा है। हमने यहाँ तक इसकी सिलाई करनी है। आप चाहें तो यहाँ पे पहले ही धागे से मार्क भी लगा सकते हैं, यहाँ पे निशानी डाल सकते हैं।
टेपेस्ट्री निडल लेंगे और अब हम, हम इसे सीना शुरू करेंगे। किसी भी तरीके से आप सी सकते हैं, कोई रूल नहीं है, लेकिन मैं आपको करके बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे पहले फिक्स किया है। फिक्स करने के बाद ये जो आखिरी फंदा जा रहा है ना, लास्ट वाला, वहाँ से आपने दो दो लाइनें लेते जाना है। दो दो, ये रोज़ बोल रहे हैं इसको क्योंकि इस तरह से रोज़ जाती हैं ना, तो दो दो रोज़, एक एक भी ले सकते हैं, दो दो भी ले सकते हैं, तीन तीन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तीन तीन नहीं ले सकते। ये देखिए यहाँ से भी एक, ये दो, इसको इस तरह से मिलाते और थोड़ा थोड़ा खींचते जाएंगे। यहाँ तक मैंने इसको सी लिया है। अब मैं थोड़ा सा इसको पहन के आपको बताती हूँ अंदाज़न। मुझे यहाँ तक चाहिए, लेकिन मैं अभी इसको फ़िलहाल वेविन नहीं करूँगी, टाका नहीं लगाऊंगी, धागे को इधर छोड़ दूँगी। अब मैंने ऊपर से यहाँ से मिलाना है। जब मैं ऊपर से भी मिलाती आऊँगी ना, फिर मुझे अंदाज़ा लग जाएगा कि मुझे कितना जो है वो होल चाहिए, सुराख चाहिए थंब के लिए, क्योंकि देखिए सबके हैंड डिफरेंट होते हैं, साइजेस डिफरेंट होती है। आप लोगों को आसानी होगी अगर आप तरीके से जाएं, वरना एक दफ़ा मिला लेंगे फिर आपको खोलना पड़ेगा, मिला लेंगे फिर आपको खोलना पड़ेगा, तो इसीलिए पहले दोनों तरफ से मिला लेते हैं। यहाँ से भी उसी तरह लास्ट वाला दो लाइनें लेते जाएंगे। यहाँ तक सी लिया। अब फिर से इसको पहन के आप देखेंगे। अब आपने देखना है यहाँ पे अगर कोई आपको गड़बड़ लगे, आपने और कम ज़्यादा करना हो, आपको इतना ही जो है वो होल चाहिए थंब के लिए, या और करना है या बस नहीं करना, तो आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं इसको। बस यहाँ पे टाका लगेगा। इसको बैक साइड पे टाका लगाऊंगी मैं, पहले इसको लगा लेते हैं, उसके बाद फिर दूसरे को। यहाँ पे बिल्कुल फिक्स करना है आपने ताकि खुले ना। जिस तरह से वेवन आए या जिस तरह से आपको टाका लगाना आए उस तरह से आप लगा लें। फिक्स यार्न हेयर और इन डू और do weave in with any method you know, और you can search weave in ends by CLYDKNITS। मैंने डिफरेंट तरीके से सिखाए हुए हैं, आप देख सकते हैं मेथड्स। ये बिगनर के लिए आसान रहेगा इसलिए मैं इस तरह से बता रही हूँ, वरना मैंने stockinette stitch, reverse stockinette stitch, garter stitch सब पे बताया हुआ है। ये हमारा वेविन इस तरफ से हो गया। अब ये वाला फिर से पहने, ये आपकी आसानी के लिए मैं बता रही हूँ। यहाँ से फाइनल हो गया। अब यहाँ से वैसे आप बग़ैर पहने भी यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि हमें तो पता चल गया है ना कि यहाँ तक हमें चाहिए। तो यहाँ पे बिल्कुल इसके ऑपोजिट जाके इधर से हमने वेव इन करना है। निकाल लो आप और अब इसको वेव इन करेंगे। टाका लगाएंगे इस कॉर्नर पे, ताकि देखें यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ना इसे तो खुले ना, सही से टाइटली इसको टाका लगा दें। वेव इन कर लें अब, और जो एक्स्ट्रा धागा हो वो काट लें। आप इसके साथ जो मैचिंग मैंने स्वेटर, high neck sweater बनाना सिखाया है वो भी बना सकते हैं। गर्ल, बॉय, मेल, फीमेल दोनों के लिए। हाई नेक ना बनाए तो आप सिंपल बॉर्डर भी रख सकते हैं नेक का, बट बहुत ही आसान है वो, वो देखिएगा ज़रूर। हमारा यहाँ पे देखें मिटन रेडी हो गया है, ये देखें। और अभी भी ये देखें थोड़ा सा लूज़ ही है, इतना ज़्यादा टाइट नहीं है। तो आप इससे भी, मेरे हाथ शायद अगर पतले हैं तो इससे भी ज़्यादा जिनके थोड़े से मोटे हैं वो भी पहन सकते हैं। फिंगर्स पे आप ऊपर भी लेके जा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि मेरे पास वूल ही इतनी है कि इतने ही बन सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। So thank you so much for watching my video. Video को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोज़ रिसीव हो जाए। अल्लाह हाफिज़।